अच्छा ऐशा दोखा हमारे साथ किया भोगोगे तुम यह जो निकलता है ना भोगोगे यह अकार्ट के होता है क्योंकि किसी का भी हिर्दे मालो किसी भी जियो जंतर को आप कष्ट दें और उसका हिर्दे आह भर जाए तो वो आह बज्जर की लिखे तुम्हें भोगना पड देगे कोई एशा काय कोई आह भर करके दिया तुम शमर्थ हो हम तो कुछ कर नहीं सकते हैं और से फिर फिर तुम्हारी शामर्थ कामने करेगे मिट्टी में मिला देगे ऐसा नहीं कि आप जो कर रहे हैं कोई देख नहीं रहा कोई हिसाब किताब नहीं जो कर रहे हैं भोगत अब्यम बहुत शावधान जीव स्वयम नित्य निरंतर कर्मों के जाल को रच रहा है और अपने आपको बांध रहा है आपको मुक्त होना है बंधना नहीं है जीव का जन्म कर्मों के अनुबंध से होता है कर्मों के बंधन से होता है और उसको अपना रिण चुकाना होता है कर्मा अनुबंध ये बहुत सूक्ष में भी शह है जैसे आप जिस परिवार में जन्म लिए है तो उस परिवार के लोगों से आपका रिण है इसलिए उसी पर प्रिवार में आप आये हैं और रिणानुबंध उसको बिना चुकाए या बिना वशूल किये आप वहां से जाएंगे नहीं आपको लेना है तो वशूल करना है और देना है तो चुकाना है ये पूर के जन्मों से निश्चित किया गया है जैसे किसी के हाँ पुत्र हुआ जन्म से ही पैसा खर्चा शुरू हुआ जो बड़ा हुआ तो उद्धंडता के द्वरा मार पूरे परिवार को क्लिस पर क्लिस देता चला जा रहा है ये तुमारे कर्म का फल है या ऐसे सक्तिह पुझे जीवन सेवा करो तुमसे अपना हिसाब चुकाने के लिए वाया है अब परिवार की जो शदस्य जुड़े आके मलपत्नी आते ही पूरी हर्दय में आनंद परिवार में आनंद और जीवन भर वो आनंद ही शुख देने के लिए उसका जन्म हुआ है वो अपना रिण इंकर क्लेस खड़ा कर दिया बीच में दिवाल और जगड़ा वैसा फिर अतरे दिन मार पेट शुरू कलेया शांती पूरा जीवन नर्क हिसाब करने आई है यहां रिर्ण चुकाए बिना कोई जा नहीं सकता रिर्ण चुकाना पड़ेगा कि किसी का रिर्ण वसूल करना है तो किसी को रिर्ण चुकाना है दोनों काम करने होते हैं अनेक जन्मों में अनेक लोगों के साथ हमने जो बरताव किये हैं अच्छे या बुरे वो होंगे अब किसी आदमी को हम जानते नहीं अचानक मिला अचानक टकर लगा और मार पीट गाली गुपता सब कर दिया दूल का हिशाव हमारा उससे कोई द्वेश नहीं कोई शंकल्प नहीं अचानक घटना घटी और हमसे द्वेश करने लगा में पीटने लगा में गालियां यह हिशाव है चुप चाप सह जाओ अपने घर का भाई ही भारी दुश्मन बन गया और क्लेस दिर हिशाव है एक प उनको भेट में देते लोग तो या तो ठाकुर शेवा में लगे ततकाल या शंत शेवा में ततकाल लगे उसका संग्रह करके डोलना यह ठीक नहीं है बैरागी के लिए शिद्धांत में यह ठीक नहीं है तो जब दो, चार, छे, आठ ऐसे मोहरे हुई तो उनको विचार किया कि और भ्रमण करके जब काफी मोहरे हो जाएंगी तो प्रियाग राज में जब कुम्ब पड़ता है एक बार पूरे शाव अखाड़े के संतों को अलग-अलग संप्रदाएक सब संतों को बुलाएंगे और सब को पुलाएंगे अब सादू है तो यह यही विचार करेगा और क्या विचार करेगा तो उन्होंने एक ऐसे डंडा बनवाया बेंथ जो उपर से चूड़ीदार और भीतर पोला और मोहरें उसमें डालते गए और भ्रमर जहां-जहां स्रद्धाल भगत्य सब के यहां जाना और इच्छा रखना कि एक मोहर तो दे कि प्रभू जो चाहें वो करें अपनी चाह नहीं रखनी चाहिए अपनी चाह प्रभू की चाह में मिला दिनी चाहिए भीरी धीरे ओ छडी भर गई ब्रह्मन करने वाले महत्मा चूड़ी लगाई इंतिजार करते रहे जब प्रयाक का कुम्भ पड़ा तो चले तो रास्ते में एक गाओं में पूछा जाता है जिससे कहीं रुक है कि कोई श्रद्धालू ऐसा है जो संत सेवी है तो कुछ लोगों ने बताया हाँ एक परिवार है बहुत संत सेवी है और आपको मिलाते हैं उनसे आई ये महाराद घर में रुका खुब अच्छा हलुआ पूडी पवाया और जो घर के मालिक थे चरण दवाए चरण दवाते दवाते उनकी दृष्टी पड़ी उस डंडे पे इतना मोटा और उपर से कुछ चूड़ी सी भी नजर आ रही इस डंडे में तो कोई रास्य है अब महात्मा जी को खवा पिला के शुला दिया महात्मा जी जब सो गए तो पत्नी से धीरिस का और डंडा लाव भावा जी का डंडा ओ चूड़ी दार जो ही खोला पल्टाया तो सैक्णों मोह रहे हो जो ऐसे संत रोज पधारे वागवान तो आनंद हो जाए फिर क्या पत कड़ भर के चूड़ी लगा कर सिराने रख दिया सारी मोहरें अटाली महात्मा जी आराम से उच्छड़े उठाए तो वजन पक्कावे से बड़े लोग चतुर होते हैं पर यह नहीं जानते कि कर्म कितना भयानक होता है और उनके कोई शंतान नहीं थी पर धन में इतना प् पर अगर उसको जोर्जवर जिस्तिया किसी चल कपट से तो वो उसका विनाश ही करता है आज तक का प्रमान है अब उनको यह भाव पता नहीं होगा या पता होगा तो लोग के कारण वो उसको माननी पाए होंगे बातमा जी गए प्रयाग में किसी अखाड़े पर रुके औ और वहां प्रार्थना की कि कल जो है संपुर्ण अखाड़ों का निमंत्रन किया जाए और शाप शंतों को भोग पवाया जाए उनको दक्षणा भी दी जाए महांत ने शोचा कि बहुत बड़ा है तो उत्सो है क्योंकि प्रयाग में कितने हजारों संत महात्मा शब उनका म महाराज बोरों इसमें चीनी और टीनों घी लगेगा सब विवस्ता है एक एक हिशाव हम करेंगे हमारे पास सब विवस्ता है बोले कुछ तो पहले दे दो इकठे देंगे हम उनको था कि अगर हम छड़ी खोला और दो चार मोहरे दी किसी पता लग गया तो गड़बर हो सक हम भंडारे केश्व है आखिरीम सब कुछ आपको दे देंगे ठीक है ओपने पास से पैशे लगा कर खूप जितना शामागरी शब लाए लाखों की और शब शंतों को निमंत्रन कर दिया शंत जन निमंत्री थो गए भंडारा बन रहा है तब वहां के महांता है उनका देख हमारी शामर्थ नहीं थी जितना हमने किसी तरह हमने विवस्था की अब मुझे अर्थ चाहिए तभी आगे की विवस्था बढ़ेगी संतों को दक्षणा देंगे और जिन से अर्थ लिया उनको दे देखो रश्वई बन गई है सब उनका चत में विश्वास नहीं तो यह चूड़ी खोली उनको तो था ना कि मुहरे हैं कंकर तो जिसे कितना उनको शदमा लगा होगा हजारों शंतों का निमंत्र रसोई बन अब शंत हो के चलकपट तो उनका महराज आपने तो हमारा नाश कर दिया जो महंत थे अब बताओ रशोई बन गई शंत निमंत्री थो ग अब बोले तो क्या बोले क्योंकि उनको पता था कि मुहरे हैं इसमें अंदर शे उनका चिंतन गया उसी शेट के पास अच्छा ऐशा दोखा हमारे साथ किया भोगोगे तुम ये जो निकलता है ना भोगोगे ये अकाट्ट होता है क्योंकि किसी का मिहर दे मालो किसी भी जि और उसका हरदय आह भर जाए तो वो आह बज्जर की लिखे तुम्हें भोगना पड़ेगा वो देखो भीसम जी को भोगना पड़ेगा साप को ऐसे धनुस की नोक से उठाया और बंबूल के काटों के उपर फेक दिया कई दिन तक शेदा हुआ वो आह भर करके मरा तो आप किसी की ना लेना जिन्दिगे में कोई यह शाकाए कोई आह भर करके कह दिया तुम शमर्थ हो हम तो कुछ कर नहीं सकते हैं अंदर से दुख फिर फिर तुम्हारी शामर्थ काम ने करेगी मिटी में मिला देगी फिर थो शंत थे और भगवत आराधना के लिए शंत आराधन गए और शंगम में जाके छलांग लगाई उपने प्राणत्याग दिये अब उनकी तो पास मोहरे थी और व्यापार बढ़ा और नो-दस महिने बाद ही लड़का हुआ अब तो उनको आंकी संत फली भूत हो गया देखो व्यापार चला लड़का नहीं होता था लड़का भी ह हो गया बड़ा आनंद शा रहा है जब से वो प्रगठ हुए और धन की ब्रद्दी शुरू हो गए पढ़ाय लिखाये में उनके खर्चा हुआ सब बीमारी शुरू हो गए उनके शरीर में अब उसमें पैशा जाना शुरू हुआ इतने आशक तो वो दोनों हो गए कि कुछ भी हो ब्यापार ठप संपत्ती बेचना शुरू है तो उन्होंने कहा कि बेटा मैं क्या कर सकता हूं तुम्हारे लिए बुले हमारी अंतिम इच्छा है प्रयाग शलो और जितने प्रयाग में शंत महात्मा सब को एक बार भंडारा करवाओ हमारी इच्छा अंतिम है क्योंकि अंतिम यही इच्छा थी बुले अब ज्यादा संपत्ती तो नहीं रह गई तो बुले घर बेच दो मेरे लिए ही तो है बेच दो मुझे लगता मैं बचूंगा नही पर मेरी अंतिम इच्छा पूर्ण कर दो घर बेच दिया जेवर बेच दी वहां गए जब शंत शेवा की तो बोले मुझे शंगम तक ले चलो संगम तक ले गए और बोले समझे तुम चुराए थे और हमने उसको छीना है कुछ नहीं रह गया तेरे पास कुछ अब कीवल मम मता और आसकती में जल कर मर और नर्क प्राप्त कर मैं वही मात्मा हूं जिसकी तुने मोरे ली थी सरी छोड़ दिया मात्मा को जन्म लेना पड़ा और इनको दुरगती भोगनी पड़ी रिणानुबंध होश में ऐसा नहीं कि आप जो कर रहे हैं कोई देख नहीं रहा कोई हिसाब किताब नहीं जो कर रहे हैं अवश्य में भोगत अब्यम बहुत शावधान अनेक जन्मों में अनेक लोगों शे जो कुछ लिया दिया है इस लेने देने को मिटा देने के बाद ही तुम मुक्त हो गए इसलिए एक उपाय है लेना न देना मगन रहना क्या मालिक को सम मर्पित कर दो खतम अहम तो आम शर्पापे भ्यो मुक्ष श्यामियों साब खता मागे पीछे लेना देना साब खतम एक अदस इसकंद में भगवान स्री कृष्ण चंदु ने कहा जो मेरे चरणों का आस्रे लेकर मेरा भक्ती भक्त मेरा भक्ती करता है उसके पित रिण मात रिण देव रिण साब रिणों से मैं मुक्त कर देता बत यही एक उपाए है जो इसके बंद करने का उपाए भक्तों के लिए है वो यही है भगवान की शरण में होकर अपना माना हुआ पूरा भगवान की अरपित करदो अर्पित करने का ताथ पर उसमें आम हटा दो तदी अंबस्तु गुविन्दम तुभे में उशमर पे जिनसे तुमने सेवा करवाई है उनकी सेवा करनी पड़ेगी जिनसे तुमने जो कुछ लिया है उनको देना पड़ेगा ये लेने देने का व्यापार जब तक समापत नहीं होगा तब तक तुम्हारा जनम मरन चलता रहेगा अब आपको यहाँ समझना है यदि आपसे किसी ने पैसे लिए बेहिमानी करके नहीं दे रहा है तो आप उसको गाली मत दीजी आपने बेहिमानी की थी इसलिए आपकी बेहिमानी हुई है ले गया कोई बात नहीं है बंधन से मुक्त हुए जो बोजा था चला गया उसको ऐशा ना देखे कि ये बेहिमान हमारे रुपे मार लिए अप जो कुछ होगा देखेंगे अगर आगे नया कुछ करते हैं तो फिर आगे का हिसाब आपको भोगना पड़ेगा भोगना पड़ेगा ध्यान रखना ऐसा नहीं है कि आपको भोगना नहीं पड़ेगा एक ही उपाय है कि आप जो शरीर धारण के इसी में जो भोगले भोगले आगे ना होना चाहिए तो क्या करे शर्वतो भावेन भगवान की शर्म ले ले ये तो शर्वानी कर्मानी मैश शन्यस्चे मत पराहा अनने नई योगेन माम ध्यान तुपास ते तेसा महाम समुद्धर्ता म्रत्य संसार से ये बड़ा कठी नई पार होना कोई छुटी मुटी बात है एक महात्मा बाल्ली आवस्था से भजन करते थे साली गराम भगवान पास रखते थे और उन्ही की आराधना करके बस पाठ नाम जब और ध्रमन करते थे ये ववन अवस्था थी गंगा जी के किनारे अपने ठाकूर को विराज मान करके इशनान करने के लिए कपड़ा ही उतार रहे थे कि नब्बे लोग आ गए भाला तलवार सब लेए मारो मारो इसको मारो गेर लिया तो उन्होंने हाथ जोड़कर कहा हमने क्या पराद किया कोई शुनी नहीं रहा तो उन्होंने का मार तो डालोगी ही आप नब्बे लोग हम कोई अस्तरसस्तर तो ले नहीं एक बार हमें गंगा में डुपकी लगा देने दो और अपने ठाकूर को इश्नान करा देने फिस के बाद आप मार देना भगवद इच्छा से उलोग रुख गए इश्नान किया और अंदर सिप्रार्थना की प्रभू ये क्या लिला है आपकी आपकी श्विवा मेरा कोई है नहीं और ये मुझे मारना चाहते है तो भगवान ने जानते हो क्या कहा उनकी अंतर में तुम मेरे में ध्यानस्त हो करके शरीर को छोड़ो ये लोग मारेंगे ये मेरे भजन का फल है कि तुम्हे नब्बे जन्म नहीं लेना पड़ेगा एक ही जन्म में नब्बे मिलके तुमने नब्बे हिंसा की थी पूरो में तो तुम्हे नब्बे बार जन्म लेना होता और एक एक करके मारते ये मेरे भजन का प्रताप है कि एक बार में ही नब्बे का हिसाब हो जाएगा तुम आखमुन्दो मेरे ध्यान में मगन रहो मेरे प्रताप से तुम्हें कोई चोट नहीं होगी और श्वाभाविक मुर्षा वस्था में प्रान तुम्हारे चूट जाए ऐसा ही हुआ ऐसा हुआ तो ये बात समझ लो कि ये जो कर्मान बंध है रिनान बंध है आप देखो अगर शाप महत्माओं ने दिया कि तुम्हारे वन्ष का इश्य बिनाश होगा तो भगवान भी परमधाम जा रहे है तो उसी कील से बान की नोक में जो मच्री लील गए थी छोटा कर उसी शिफ्ट की नोक बनाई और उसी नोक प्रहार किया भगवान के स्री चरण में वही बान की नोक लगी और भगवान भा स्वैकार किया ना भगवान का बड़ा लीला बिचित्र है अगर छूप करके उधर रामा उतार में बाद तो इधर स्वैकार किया है भगवान ने ऐसा कहीं नहीं दिखाए कि मैं भगवान हूँ तो मैं अपने लिए ऐसा नहीं दिखाए नारजी का हित किया पर नारजी ने शाप दिया भगवान ने श्वैकार किया बंदरों नहीं शायता कि जैसा बोले थे वेशा ये लीला इस सरीर में भोगनी पड़ेगी हाँ ज्यादा को कम में भुगता देंगे पर अब अगला सरीर ना मिले इसके लिए शर्वतो भावें भगवान के आश्रित हो जाए जैसे आपने दुकान फैला रखी है तुश में दो काम होते हैं लेना और देना किशी को उधार दिया है तो हमें उसे लेना है और कोई नगत देकर शामान ले रहा है तो उसे शामान देना है या उधार लिया है तो हमें देना है अब अगर दुकान बंद करनी है तो तुम्हें देने वालों पर जोड देना है लेने वालों पर जोर नहीं लेने वाला तो जाओ हम शमा किया शमर्पित किया हमारा कोई शमर्ण खतम हो जाएगा लेकिन देने वाला तुम अगर दुकान भी उठा दोगे तो जहां भी रोगे तुम्हारे पास वो आएगा लाइए हमारा तो देने पर नजर रखे जिसका जिसका हिशाब है वो आपके शामने आता जाए हटाते जाओ लेने पर नजर मत रखे और दुकान फौरण उठा दीजी नहीं अगर लेते देते रहे तो चलता रहेगा आगे चलकर कुछ लेना न देना मगन रहना बस अपने प्रभू के चिंतन में अब हम कैसे जाने कि किसको क्या देना है हमें क्या पता हम पूरा हिशाब जिनको पता है उनको दे देते हैं समझ रहे हूं उनको पता है क्या लेना है क्या देना है इनके पास पहुंच गया है सरकारी हिशाब से शब बराबर कर देंगे हमको अपनी जुम्मेवारी इनकी चरणों में समर्पित कर देना है तभी हम जीवन मुक्त होंगे ये राजशी की बात है प्रभु कह रहे है यश्य शर्वे शमा रंभाह काम संकल्प वरजिताह ग्यानागनि दग्ध करमाणं तमाःू पंडितम बुधाह जिसके संपुर्ण कर्मों के आरंभ शंकल्प और कामना से रही थे तथा जिसके संपुर्ण कर्म ग्यान रूपि अगनी से जल गए हैं उसको ग्यानी जन भी पंडित कहते हैं, बुधिमान कहते हैं पुझे स्री भाईजी महराज कह रहे हैं जैसे वहां ज्यानाग्निसिय दग्न कह रहे हैं तो अपने ब्रंदावन वास्यों का प्रेमाग्निसिय शौप कर्मशन्सकार दग्न होते हैं जिस समय आपके हरदय में भगवत प्रेम का प्रादुर्भा होगा तो लेश मात्र कभी तुम्हें दुख नहीं भोगना पड़ेगा प्रेम का प्रादुर्भा होते ही दुख का नाश हो जाता है महाशुक जब प्रेम का प्रादुर्भा होगा तो समस्त पाप भस्म हो जाते हैं अशांगती नश्ट हो जाती है शंशार ज्वाला इस पर्ष भी नहीं कर सकती है जब भगवत प्रेम का प्रादुर्भा होता है तो हो शकता है उस उपासक के जीवन में दुखों का पहार तूट पड़े परिवार खिलाब शरीर रोगी अविवस्था बहुत बहुत कुछ सब कुछ कहरें इतना सब होने पर भी उसके हरदय में कोई भी दुख नहीं होता यह सामर्त शाली भगवत प्रेम है भगवान के चरणार बिंदका जिसके हरदय में प्रेम है भारी से भारी दुख भी उनको विचलित नहीं कर सकता